तो गुरु लोग इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं तो Sound of Magic का 5th और 6th एपिसोड को और ये इस सीरीज के लास्ट पीडियो है और अगर आपने इसके पिछले भाग सबको नहीं देखा है तो प्लीज देख लो उसको लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन पर मि दिल जाएगी वरना ये वीडियो आपको घंटा समझ भी नहीं आएगी तो इंट्रो के साथ 5th एपिसोड का एक्स्प्रेशन सुरू करते हैं तो पाँचों एपिसोड के सुरूआत वहीं से होती है जहाँ पर चौथा एपिसोड को खतम किया गया था यहाँ यून और ना दोनों वीडियो देखकर बहुत जादा डरे हुए बाहर आते हैं और यहाँ पर वो बुली लड़की भी खड़ी होती है और वो ली के बारे में उल्टा सीधा बोलने लग जाती है तो दोनों इसको अच्छे तरीके से डाटते हैं और फिर वहाँ से चले जाते हैं यून वहाँ से भागते हुए जा रही होती है और ना उसको रोकता है तो यून कहती है कि मुझे ली पर भरोसा है वो किसी को मार नहीं सकता है ना उसको अभी भी रोकी रहा था तो अभी वहाँ पर ना की मम्मी आ जाती है जिसकी वज़ा से दोनों को अलग-अलग अपने अपने रास्ते पर जाना पड़ता है यून पार्क में कुछ बच्चों को डरा हुआ देखती है और जब वो वहाँ पर पहुंचती है फिर उसको पता चलता है कि बच्चे सिर्फ यहाँ पर खेल रहे होते हैं तो यून वहाँ से बाहर जाने लगती है तब ही उसको वो प्रेगनेंट लेडी दिखती है जिसको हमने कुछ एपिसोड पहले ली के साथ खाना खाते हुए देखा था वो यून से कहती है कि अगर ली के उपर कोई भी मुसीबत आए तो सबसे पहले तुम मुझे कॉल करके बता देना और वो प्रेगनेंट लेडी यून को अपना फोन नमबर दे देती है उधर ना घर में बैठा ये सब बातें सोच रहा था जो कुछ भी चीजें इसकी लाइ हुई होती है डिडेक्टिव बनकर वो भी खून का सबूर धूनने के लिए पर जादा देर इसका कुछ ने चलता है ओ बैचारी पकड़ी जाती है तो फिर वो कहती है कि मैं यहाँ पर जादू सिखने आई थी तो ली उससे सच पूछता है तो यह लड़की उसको वीडियो दिखाते हुए कहती है कि तुम खूनी हो और मैं तुम्हें जेल भीजवा करी रहूंगी तो वहाँ पर ली कहता है कि तुम यहाँ पर मत आया करो और तब ही वो देखता है कि उसके कंधे पर एक कैमरा लगा हुआ है तो वो उसकी तरब भाग कर जाता है जिसकी वज़ा से उसके तोते का पिंजरा टकराकर नीचे गिर जाता है और उस तोते को छोट लग जाती है जिसकी वज़ा से वो तोता चिलाने लग जाता है ली गला दबाकर बुली गल को मारने की कोसिस करता है पर तब ही वो अपने तोते को चिलाता हुआ देखता है तो वो इसको छोड़ कर अपनी तोते को बचाने चला जाता है और बुली गल वहां से मौका पाकर उटकर भाग जाती है और जब ये बाहर जाती है तो उसको वहां पर ना मिलता है तो फिर वो उसको सारी बाते बताती है और ना को तो बिल्कुल भी यकिन नहीं होता है तो वो कहती है कि एक ना एक दिन तुम्हें पता चल जाएगा और फिर वो वहाँ से भाग जाती है फिर अगले दिन स्कुल में टेस्ट के दौरान ना काफी ज़्यादा परेसान होता है इसलिए वो टेस्ट को बीच में ही छोड़कर उठकर चला जाता है वहीं टेस्ट के बाद यून उसके पास आती है और पूछती है कि क्या हो गया है तुम्हें तो वो काता है कि कुछ नहीं और वो उसको सारी बातें बताता है जो कुछ भी रात को हुआ था और जो कुछ भी बुली गर्ल ने उसको बताया था और फिर वो यून को ली से दूर रहने के लिए बोलती है क्योंकि इसको ली पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं रा गया है पर यून ली पर बहुत ज़्यादा भरोसा करती है और वो काती है कि ली ऐसा नहीं कर सकता है वहीं फिर हम रात का सीन देखते हैं जहाँ पर ना की मा उसको खूब ज़्यादा डाटती है क्योंकि उसने टेस्ट को इसकीप किया था वहीं इसका जो टीचर है वो उसकी मम्मी के बहुत बड़ा चंचा है वो ना के बारे में सारी चीजें उसकी मम्मी को बता देता है चाहे कुछ भी हो फिर ना इन से कहता है कि मेरा तबिया ठीक नहीं था इसलिए मैंने टेस्ट नहीं लिखा तब भी उसके पिदाजी वहाँ पर आते हैं और इन दोनों को ना के रूम से बहुत सारा मैजिक करने का समान मिल जाता है तो उसकी मा इन सभी समानों को बाहर फेकने लग जाती है पर ना इनको रोकता है फिर दोनों मिलकर इसको खूब ज़ाद होते हैं और फिर इसका घर से अकले बाहर जाने पर भी रोक लगा देते हैं, पर ये रात का फायदा उठा कर वहाँ से भाग जाता है, और भाग कर सीधे पार्क में जाता है, पर उसको यहाँ पर कोई नहीं मिलता है, फिर इसका सर घूमने लगता है, जिसकी वज़ा से वो बेहोस हो और फिर जब इसका आँख खुलता है, तो ये बहुत साल आगे फ्यूचर में जा चुका होता है, जहाँ पर ये काफी बड़ा बिजनेसमैन और एक अमीर आजमी बन गया था, और फिर से उसका दिमाग घूमता है, और फिर वो वहाँ से जंप लेकर सिधा एक खेत में और इसकी आँख अचानक से खोल जाती है, तो यहाँ पर वो देखता है कि किसी ने उसके उपर कंबल डाल दिया था, और नीचे वही फूल सब बने हुए हैं, जो अभी इसने सपने में देखा था, इन्ही सब बातों के बीच हम बाहर एक लेड़ी को देखते हैं, जिसके बास एक आदमी आया हुआ है, जिसने बिल्कुल जादूगर वाले कपड़े पाने रखे थे, और वो कहता है कि क्या तुम्हें मैजिक पर यकीन है, तो वो लेड़ी उसको कहती है पगला गया है का, तो फिर यह उस लेड़ी को जान से मार कर इसका पर्स लूट कर वहां से भाग जाता है, बस फिर क्या था, अगले दिन पुलिस ली को ढूंडने लग जाती है, और इसकुल में भी बच्चों से पूच्टास किया जा रहा होता है, और बताया जाता है कि ली ने एक लेड़ी को मार कर उससे लूट लिया है, पर यून करती है कि ली ऐसा सब कुछ टू यहाँ पर एक आदिमी को बुलाता है, और यह वही सोप ओनर है, जिसने पहले एपिसोड में यून के साथ बत्तमीजी की थी, और जादूगर ने इसको गायब कर दिया था, तो फिर वो बताता है कि यह लड़की उस जादूगर को जानती है, और उससे मिली हुई है, और तब ही सोफ वाला आदमी यून को मारने कोसिस करने लग जाता है, और टीचर इनको रोपता है, तब ही वहाँ पर ना आ जाता है, और वो कहता है कि ली तो राद बर मेरे साथ था, तो उसने ये सब नहीं किया है, बस फिर क्या था, चमचा टीचर इसके मम्मी पपा को को कर लेता है, और उनको बुला लेता है, पर फिर भी ना अपनी बात पर ढटा रहता है, वो कहता है कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया है, वो तो मेरे ही साथ था, तो फिर उसके पिताजी खाते हैं कि इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि वो तुमारे साथ था या नहीं, वो जाद स्कूल के बच्चे इसको अजीब तरीके से देख रहे होते हैं जैसा कि इसने कोई बहुत बड़ा क्राइम कर दिया है और इस पर उल्टे सिधे आरोप लगाया जाते हैं तो फिर यह बहुत ज्यादा इरिटेट हो जाता है और इसका दिमाग घुमता है और यह वहीं पर कुर अब 6 एपिसोड पर आते हैं तो एपिसोड 6 में हमें दिखाया जाता है कि उस लड़की की डेट बोडी मिल गई है पुलिस को जो कि पहले एपिसोड में गायाब हो गई थी और वहीं चानबिन के दवरान इस लड़की की ID की फोटो और एक चाकू उसी पार्प के बाहर मिल करता है क्योंकि इसका तोता बिमार होता है और वो मरने ही वाला है और वो ये भी कहता है कि मैंने तो कोई क्राइम नहीं किया है तो मैं भागूंगा भी नहीं और तब ही वहाँ पर पूलिस आ जाती है और ली को पकड़ लेती है यून पूलिस को मना करने लगती है ये सब क पहले क्योंकि ये mental hospital में admit था और इसका treatment चल रहा था अब यून इतनी सारी बातें ली के बारे में जानकर बहुत ज्यादा दुखी होती है और इसको जटका भी लगता है और तभी वहां ना आ आ जाता है और यून उसको भी सब कुछ बता देती है फिर दोनों मिलकर उस pregnant lady से म बताती है तब हम देखते हैं एक सुन्धर सा सीन यहां पर हमें पता चलता है कि यह लड़की और ली और सबसे बाते करता था और लाश्ट यह राते आते हो बीमार रहने लग गया और बहुत ज़्यादा कमजोर हो गया था और वो ज़्यादा किसी से भी बात नहीं करता था और एक दिन ऐसे ही हो चक्कर खाकर गिर गया और हॉस्पीटल पहुँच गया और जब यह उससे मिलने के लिए गई तो उसकी हालत बहुत ज़्यादा खराब थी पर फिर भी होस्पीटल में बीमार हालत में भी वो पढ़ाई ही कर रहा था क्योंकि उसको अच्छा नम्म लाना था उसकी फैमली को इंप्रेस करने के लिए सिधा बाद बताओं तो इसका परिवार का इसके उपर बहुत ज़्यादा परेसर था कि वो इतने बीमार हालत में भी पढ़ाई कर रहा था और उसकी जो भी हालत हुई है वो सब के जिम्मेदार इसकी फैमली ही है और उसके बाद वो अवेंटर होस्पिटल पहुंचाता है इसके बाद काफी दिनों तक इसका ट्रीटमेंट चलता है और उसके बाद उसको किसी ने नहीं देखा और कुछ दिन पहले ही वो लड़की उससे मिली थी और मिलकर काफी जादा खुस हुई थी दूसरी तरफ हम ली को देखते हैं जो कि पूलिस एस्टेशन से भाग चुका है पूलिस यून को कॉल करके जल्दी से बता देती है तो यून और ना उसको ढूंडने के लिए जाते है वही ना इसकुल में बैग लेने के लिए चला जाता है इधर ली पूलिस वालों को जादू दिखा रहा होता है पूलिस इसको गन पॉइंट करके अपने साथ चलने के लिए काते है तब ही वहाँ पर यून आती है और वहाँ पर हम काफी दिर तक इनका डांस देखते है यून बहुत ज़्यादा खुस होती है वो कहती है कि तुमने मेरी पूरी जिन्दगी बदल दी तुम मेरे साथ आया तो मैंने इतनी सारी चीज़ें सेखी और मैं काफी ज़्यादा दुखी रहा करती थी और अब मैं बहुत ज़्यादा खुस हूँ तुमारी हो जैसे और फिर वो इसके उपर कपड़ा डालती है और वो वहां से गायव हो जाता है वहीं दूसरी तरफ इसकुल में दो स्टुडेंट यून और ली के बारे में बहुत गंदी-गंदी बातें कर रहे होते हैं और ना उनकी बातें सुन लेता है फिर उससे रहा नहीं जाता है और वो जाकर उनसे भीड़ जाता है और इन दोनों की खोब ज़्यादा मारपीट होती है और आखिर में वो लड़के वहां से भाग जाते हैं इसके बाद हमें कुछ दिन बात का सीन दिखाया जाता है जहां पर हम देखते हैं युनको जो की ली की तोते को दपना रही थी वहीं पार्क में क्योंकि उसका तोता अब मर चुका है वो बूढ़ा हो चुका था पर पूलिस अभी भी छान बिन कर रही है तब भी इनको CCTV में एक वीडियो मिलता है और ये CCTV पार्क में लगा था इस CCTV में हमें दिखाया जाता है एक आदमी को उस मरी हुई लड़की की फोटो को और उस चाकू को वहाँ पर फेक कर जा रहा है और ये आदमी कोई और नहीं बलकि वही शोप ओनर है और फिर इस शोप ओनर को उठा लिया जाता है थोड़ी देर उसको डराएं धमकाने के बाद वो सब कुछ सच सच बताता है फिर हम देखते हैं कुछ महिने पहले का सीन जहां पर वो मरी हुई लड़की इसके शोप पर काम करने आया करती थी एक दिन वो वहां से पैसे चोरी करते हुई पकड़ी गई तो शोप ओनर उसको डराता है तो वो लड़की करती है कि मुझे माप कर दो मैं आब ऐसा नहीं करूंगी पर हम तो जानते ही है वो शोप ओनर है ही हरामी तो वो उस लड़की के साथ भी गलत करने की कोसिस कर रहा था पर यह लड़की उसकी वीडियो बना लेती है चुपके से और फिर इसको डराती है धमकाती है कि मुझे पैसे दो वरना पूलिस को दिखा दूंगी तो ओनर उसको रात में बुलाता है पैसे देने के लिए और वो शोप ओनर उसको वहीं पर निप्ता देता है यहाँ शोप ओनर कहता है कि पर मेरे फिंगर पिंट तो नहीं है चाकू पर और तब हमें यहाँ पर चाकू के बारे में पता चलता है ये वही चाकू है जब ली किसी को मार रहा था असल में वो सब कुछ सही नहीं था वो सब बस गलत बातें थी पुलिस वालों ने उससे फिंगर पीट लेने के लिए ही ये सब करवाया था उसी दोरान उसके घर में चानबिन भी हो रही होती है जिसमें से मैजीशन की ट्रेस मिलती है और वो यही ट्रेस पहन कर उस लेडी को मारने के लिए गया था यहां पर साफ हो जाता है कि ली बेकसूर है और सारे क्राइम इसी शौप ओनर ने ही किया है उसके बाद यून भी पुलिस एस्टेशन में आती है और वो उस शौप ओनर के उपर केस कर देती है क्योंकि शुरू में उसने उसके साथ बत्तमीजी जो की थी जैसा कि हमने पहले एपिसोड में ही देखा था यहां पर डिटेक्टिव बताता है कि पार्क के बाहर वाला कैमरा हमेस्था खराब रहता था पर जिस रात यह सब कांड हो रहा था उस रात वो कैमरा अपने आप ठीक हो गया वो यह भी बताता है कि पार्क में लाइटें भी चमाक रही थी क्या तुम उस रात वहां पर गई थी तो फिर यून मना कर देती है और यहां पर हमें पता चलता है कि वो लाइट इसले चमाक रहा था क्योंकि उस दिन ली ने यून को मैजिक दिखाया था जब वहां पर वो पहली बार गई थी जिसे कि हमने शुरू में देखा था और ली जब मैजिक दिखा रहा था तब ही धर यह सब कांड हो रहा था और वहां लाइट जलने के कारण यह सब चीज भी रिकोर्ड हो गई थी तो शायद यह सब मैजिक ही था इसलिए तो कैमरा भी अपने आप ठीक हो गया था दूसरी तरफ ना इसकुल छोड़ देता है और अपना खूद का लाइप में कुछ करने के लिए निकल जाता है ऐसे ही बहुत साल भी जाते है अब यून बड़ी हो गई है और उसका स्कुल भी कंपलीट हो चुका है और स्कुल कंपलीट करने के बाद यह जगा जगा पर काम करती है और अब इसके पिताजी भी हफते में मिलने के लिए इनसे एक दो बार आ जाया करते है और वो एक काम भी करते है जिसवज़ा से यह दोनों मिलकर पैसे कमा कर अपने करजे को चुका रहे है और यह सारी बातें वो लेटर में लिखकर उसी बॉक्स में रख देती है ताकि लि तक ये सारी बाते पहुच जाये और यहां से वो अपने काम पर जाती है जहाँ पर हम देखते है कि यून अब मेजिशन बन चुकी है और बच्चों को जादू सिछाती है और इसका मन में लि के लिए बहुत दी इज्ज़त है और वो मन ही मन में ली को थांक्यू भी बोलती है और यहाँ पर यह एपिसोड और यह सीरीज भी खतम हो जाती है तो दोस्तों ली सर्च में जादूगर था या नहीं यह तो मुझे नहीं पता पर वो यून और ना की जिन्दगी के लिए जरूर जादूगर था क्योंकि ली जब उनके जिन्दगी में आया तो उनका जिन्दगी पूरी तरह से बदल गया यून जो की पहले कभी गुमसुम सी रहा करती थी और जिसका कोई भी नहीं था ना उसे कोई सपोर्ट करता था वो खुस रहने लग गई और ना ना को तो पढ़ाई पसंद नहीं था पर वो अपने फैमली के प्रेसर में आकर पढ़ाई कर रहा था पर वो भी ली के साथ रहा कर सीख गया कि उसे अपने जिन्दगी में क्या करना है और उसने पढ़ाई ड्रोप किया और अपने जिन्दगी में कुछ करने के लिए अकेले आगे निकल गया ये कापी खुबसूरत सी स्टोरी है और आज की वीडियो में सिरिफ इतना ही आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये पूरी सीरीज पसंद आई होगी अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए जल से जल मुझे 1000 सब्सक्राइबर पूरा करना है पूरा करवा दो यार तो इन्ही सब बातों के साथ इस वीडियो के यहीं पर इंड करते हैं मैं मिलता हूँ आपसे नेक्ट एक्स्प्लेनेशन या रिवीव वीडियो पर तब तक के लिए बाए